नवश्कर दोस्तों दर्भंगा रुक्स में आपका स्वागत है। लोग बाहर से आ रहे हैं इसलिए यहां पर भी अब सक्ती बढ़ती जा रही है दर्भंगा रिपोर्ट पर तो खास दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है उन लोगों के लिए उन खास राज्यों के लिए जहां पर कुरोना ने बहुत तेजी से रौधर रूप अपनाया ह है और दूसरा जो दूसरी जो लहर है वो बहुत घातक है खतरनाक बहुत तेजी से संक्रमन हो रहा है इस वज़े से दर्भंगा रिपोर्ट पर जो है खास करके महाराष्ट केरल पंजाब के लिए तीन रच्चों से आने वालों के लिए अब निगेटिव रिपोर्ट लान से जारी की गई है और ये कहा गया है कि महाराष्ट पंजाब और किरल से आने वाले सभी यात्रियों को ततकाल प्रभाव से यात्रा प्रारम करने के बहतर घंटे पहले तक के निगेटिव कोरोना कोविड नाइंटीन आटी पिसिया रिपोर्ट साथ लाना होगा तभी उनक इंडिया और हर्दीप सिंग पूरी जो मिनिस्टर हैं उनको भी टैक किया गया है और ये बता दिया गया है कि ये स्थिती है तीन राज्य यानि कि केरल महराष्ट पंजाब ये देखें महराष्ट सब सरवाधिक प्रभावित राज्य है केरल है बहुत ज़्यादा यहां भ को यहाँ पर निटी होगी और यह जो चेन रोकने के लिए चेन को तोड़ने के लिए इस तरह के कदम उठाए जा रहे हैं और आपको बता दें कि पटना में जो जाँ चल रही है उसमें हर पांच पांचवाँ शक्स जो है वो पॉजिटिव मिल रहा है तो इस तरह के हालात ब पहला है दूसरी लहर जो आई है ये कौन सा रो रूप अपनाता है तो फिलहाल मितला और उत्तर बिहार के लावा पूरे बिहार में इसको ले करके नजर बनाए हुए अधिकारी और देखना होगा कि आने वाले दिनों में क्या और कदम उठाए जाते हैं तो फिलहाल जो इ रफ्तार बनी रहती है तो हो सकता आगया आने वाले दिनों में नाइट कर्फ्यू या फिर लॉकडाउन पर भी सरकार विचार कर सकती है तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रू लाइक कीजिए शेयर कीजिए अमड़ी सब्सक्राइब कीजिए कुछ और वीडियो को सब प्रिया दनावाद जेहिन